मैं आपको एक अनोखी पक्षियों की कहानी सुनाऊंगा जिनका नाम था रंगबिरंग मोनी। पुराने जंगल के किनारे एक सुंदर सा पर्वत खड़ा था। इस पर्वत के ऊपर रहने वाले पक्षियों में सबसे अनोखे रंगबिरंग मोनी थे। इन परिंदों का हर पंख अलग अलग रंगों में चमकता था। इनकी रूपरेखा देखकर हर कोई चौंक जाता था। प्रतिदिन सभी पक्षियां उन्हें देखने के लिए पर्वत की ऊंचाई पर उड़ती थीं। रंगबिरंग मोनी की सुंदरता ने सभी को बहुत आकर्षित किया था। एक दिन रंगबिरंग मोनी ने एक दूसरी योजना बनाई। वे जंगल के हर कोने में अपने रंग बिरंग पंख छोड़ने का निर्णय लिया, यह सुनिश्चित करने के लिए कि लोग उनकी अनूठी सौंदर्य की पूर्णता को देख सकें। पहले ही दिन जंगल का माहौल बदल गया। सभी पक्षी हैरान रह गए जब उन्होंने देखा कि रंगबिरंग मोनी ने अपने पंखों को छोड़ दिए हैं। वे छोड़े गए पंखों के बिना भी बहुत ही सुंदर और मनोहर दिखते थे। पहले कुछ समय तक सभी हैरान रहे, लेकिन फिर उन्हें समझ आया कि सौंदर्य का अर्थ सिर्फ रंग नहीं होता। रंगबिरंग मोनी ने सभी को यह सिखाया कि सच्चा सौंदर्य व्यक्ति के अंदर की शुद्धता और सजगता में होता है। जंगल की हर प्राणी ने इस सीख को अपनाया और सहयोग का आत्मविश्वास बढ़ाया। यह नया समृद्धिक जीवन शैली में जंगल में समृद्धि का संकेत था। धीरे धीरे रंगबिरंग मोनी ने अपने पंखों को वापस पाकर जंगल की सभी प्राणियों को एक साथ मिलकर जीवन का सही मार्ग दिखाया। सभी ने समझा कि अगर हम एक दूसरे के साथ मिलकर काम करें तो हम सभी को समृद्धि मिलेगी। रंगबिरंग मोनी ने जंगल में एक नया समृद्धिक और समर्पित वातावरण सृष्टि किया। उनकी यह अनूठी कहानी ने हर प्राणी को यह सिखाई कि सच्चा सौंदर्य आत्मविश्वास, सहयोग और समृद्धि में होता है, और इस प्रकार सभी पक्षी मिलकर रहने लगे। तो बच्चों, हमें भी सबके साथ मिलकर रहना चाहिए, किसी के रूप रंग देखकर नहीं। ऐसी और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।